Hi friends, welcome back to Swara's all in one channel. और आज हम बनाने वाले हैं पाव भाजी, जो कि आप बाहर ठेले पे जाके खाते हैं बढ़िया चटकारे लेके, वही आज हम बनाने वाले हैं घर पे। और ये बहुत ही आसानी से घर पे बन जाती हैं और बिल्कुल हम वैसे ही बनाएंगे जैसे आप बाहर चटकारे लेके खाते हैं, वैसे आप घर पे भी आसानी से बना के खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ली है शिमला मिर्च दो बड़े साइज़ की, जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। तो इसे मैं डाल दूँगी कुकर में। और ये है बीट्स, तो मैंने बीट्स का थोड़ा सा टुकड़ा लिया है और एक आलू, उसे भी रफली चॉप किया है। हर सब्जी मैंने थोड़ी मोटी मोटी काटी है। और यहाँ पे उतनी ही मैंने फूल गोभी ली है, कॉलीफ्लावर। जितनी मैंने शिमला मिर्च ली उतनी ही लगभग वो फूल गोभी भी ली है। तो इसमें हम डाल देंगे एक गिलास पानी। और अभी आप देख सकते हैं कि पानी बहुत ज़्यादा भी मैंने नहीं डाला है, बस सब्जियां अच्छे से भीग जाए उसमें, बस उतनी डाली है। तो यहाँ पे एक गिलास इतना मैंने पानी डाला हुआ है। और इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा नमक। और अभी इसकी लीड लगा देंगे हम। और इसमें लगा लेंगे हम तीन सीटी। तो यहाँ पे मैंने कुकर को भी कर लिया है ठंडा। और अभी आप देख सकते हैं इसमें एक हल्का सा रेडिश कलर आ चुका है। तो अभी हम कर लेंगे सब्जियों को मैश, मैशर से। ये देखिए काफ़ी अच्छे से मैश हो चुकी है। आप चाहे तो इसका पानी निकाल के भी इसे मैश कर सकते हैं, लेकिन मैंने अभी पानी के साथ ही इसे मैश किया है क्योंकि वो पानी हम यूज़ ही करने वाले हैं। तो अभी एक पैन में मैं डाल दूँगी तेल। यहाँ पे मैं बटर का यूज़ बिल्कुल नहीं कर रही हूँ, बाद में मैं बताती हूँ आपको। तो इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और वो अच्छे से चटकने लग जाए तो इसमें डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज जो है उसको अच्छे से बारीक काट के वो मैंने इसमें डाल दिए हैं और इसे अच्छे से हम पका लेंगे। अगर आज का मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। तो अभी प्याज अच्छे से पक चुके हैं तो इसमें डाल देंगे हम अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसे भी अच्छे से हम पका लेंगे। इसका जो कच्चापन है वो निकल जाना चाहिए। और जब तक प्याज पक रहा है और मसाला पक रहा है तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो अभी यहाँ पे सब कुछ अच्छे से पक चुका है। तो इसमें मैंने डाल दिया है दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ी सी हल्दी और इन सबको हम फिर से अच्छे से पका लेंगे।
और मसाला भी अच्छे से पक चुका है तो इसमें डाल दूँगी मैं दो टमाटर जो कि बड़े साइज़ के थे, मैंने जिसे बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहे तो इसकी प्यूरी करके भी इसमें डाल सकते हैं। तो इनको भी हम अच्छे से हम पका लेंगे। बिल्कुल सॉफ्ट होने तक इसे पकाना है। तो यहाँ पे टमाटर भी काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं तो इसमें अभी मैं डाल दूँगी pav bhaji masala. ये सुरुचि का pav bhaji masala है। यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच डाल दिया है और साथ ही थोड़ा सा नमक मैंने डाल दिया है। नमक डालते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि जब हमने कुकर में सब्जियाँ लगाई उस वक्त भी हमने नमक डाला था, तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ही नमक इसमें ऐड किया है। और इन सबको भी अच्छे से पका लेंगे। बिल्कुल मैश होने तक। आप चाहे तो मैशर से भी इसे मैश कर सकते हैं। इस तरह से अच्छे से हम मैश कर लेंगे। जो भी टमाटो वगैरह जो पक चुके हैं अच्छे से मैश हो जाएंगे ये इससे। और मसालों की खुशबू तो पूरे घर में बहुत ही बढ़िया से फैल चुकी है। अभी आपको नहीं आ रही है, लेकिन मुझे, मैं आपको बता रही हूँ कि घर में पूरी तरह से अच्छी सी ये बढ़िया खुशबू जो है पाव भाजी की हर तरफ फैल चुकी है। तो अभी मैं इसमें डाल दूँगी पाव भाजी जो हमने मैश किया हुआ सब्जी थी पूरी, वो इसमें हम ऐड कर देंगे और इन्हें भी अच्छे से पका लेंगे। थोड़ा सा मैं पहले मिक्स कर लेती हूँ। और जो कुकर में थोड़ी सी सब्जियाँ लगी हुई हैं तो उसमें थोड़ा सा पे पानी डाल दूँगी अभी और वो भी इसमें ऐड कर देंगे। कुछ भी वेस्ट नहीं करना है, बिल्कुल सब कुछ यहाँ पे यूज़ करेंगे हम। जितनी आपको मतलब थिकनेस चाहिए, जितनी पतली, ज़्यादा पतली तो ये होती नहीं है, गाढ़ी होती है, तो ये अपने टेस्ट अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। बिल्कुल इतनी थिकनेस मुझे ठीक लग रही है तो मैं इसे ऐसे ही अभी थोड़ी देर पकने दूँगी। आप भी ज़रूर बनाइए इसे। और मैं यहाँ पे एक बार फिर से मैं मैशर से थोड़ा सा मैश कर लूँगी। जो भी कसर रह गई है वो अभी इसमें निकल जाएंगी मैश होने के लिए। पूरी जो सब्जियाँ है बिल्कुल इक्वली अच्छे से मैश हो जाएंगी।
तो अभी मैं इसे भी अच्छे से मैश कर लेती हूँ।
और इसमें जो कलर आया हुआ है वो बिट्स की वजह से बहुत ही बढ़िया कलर आया है।
और अभी तक आपने देखा होगा कि मैंने अभी तक इसमें बटर यूज़ नहीं किया है और मैं इसमें डाल रही हूँ ये शुद्ध गाय का घी। इसका टेस्ट मुझे बहुत बढ़िया लगता है, आप भी एक बार ज़रूर इसी के साथ बना के देखिए। सब लोग इसमें डालते हैं बटर बटर, लेकिन मुझे उससे ज़्यादा अच्छा लगता है कि इसमें घी जो होता है ना घर का बना हुआ, बहुत ही बढ़िया लगता है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताना कि कैसे लगी। तो एक तरफ पक रही है सब्जी और यहाँ पे हम कर लेंगे पाव को गरम। भाई संडे है, कौन बनाएगा हमेशा खाना, तो अभी बस पाव भाजी बन रही है। और ये है पाव, तो भाजी तो बन गई है, पाव को भी सेक लेते हैं हम। तो उसमें भी मैंने थोड़ा सा घी डाला है और इसमें अभी डाल दूँगी मैं थोड़ी सी सब्जी, बिल्कुल चटाकेदार बनाने की। सिर्फ थोड़ा सा मैंने घी डाला है और जो सब्जी बनी हुई थी वही मैंने इसमें डाल दी है। इससे पाव में भी टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। आप चाहे तो सिर्फ घी में pav bhaji masala डाल के हरा धनिया डाल दीजिए और उससे भी आप पाव को सेक दीजिए, वो भी मज़ा मज़ा आता है। लेकिन इस तरह से बहुत ही बढ़िया लगती है। तो अभी मैं कर लूँगी इसे सर्व। वाह, गर्मा गर्म है और बिल्कुल बढ़िया ये बनी हुई है। बाजू में बच्चे भी राह देख रहे हैं कि कब तक, कब कब ये मिलेंगे खाने के लिए। तो इस पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा घी फिर से और थोड़ा सा नींबू और बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा प्याज और इसमें डालेंगे जो कि हम थोड़ा सा डेकोरेशन करने वाले हैं। तो उस पर भी मैं थोड़ी सी, बहुत ही बढ़िया लगता है ये डेकोरेशन, आप भी ज़रूर कीजिए। और जो हमने पाव सेकी थी तो वो भी हम इस पे रख देंगे और अभी लेंगे हम इसका मज़ा। लेकिन आप भी ले सकते हैं, आज है भाई संडे, ज़रूर बना के देखिए। आपको मेरी राज की रेसिपी कैसे लगती है ज़रूर बताइए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।